लोगों की धार्मिक भावनाओं के साथ खेलना आसान काम हो चला है उन्नाव के असीवन थाना इलाके में रहने वाले इस शक्स का कारणामा सुनेंगे तो हसेंगे भी, घुस्सा भी आएगा और चिंतित भी हो जाएंगे चिंता इस बात की कि कैसे धर्म को धंदा बनाने की हिमबत इतनी आसान हो गई है मंगलवार को महमूद पूर गाउं के रहने वाले एक यूवक ने ऑनलाइन एप मिशो से मूर्तियों का एक सेट मंगवाया उसे खेत में दबा दिया और फिर खुदाई कर गाउंवालों से बोला कि ये मूर्तियां सेकड़ों साल पुरानी है लोगों ने भी उसकी बात मान ली, मूर्तियों पर चढ़ावा चढ़ने लगा लेकिन मूर्तियों की डिलिवरी करने वाले यूवक के खुलासे ने आरोपी का सारा खेल चौपट कर दिया चलिए आपको पूरा मामला बताते हैं उनाव के असीवां थाना इलाके का एक गाउं है महमूतपुर यहां रहने वाले शोक कुमार ने मंगलवार को दावा किया कि उसे अपने खेत में खुदाई के दोरान धार्मिक मूर्तिया मिली है जो सैकड़ों साल पुरानी है इस एलान के बाद इन मूर्तियों को देखने के लिए गाउं में मजमा लग गया बड़ी संख्या में भीड पहुँचने लगी पुलिस को जानकारी हुई तो उन्होंने मूर्तियों को अशोक कुमार के खेत में ही रखवा दिया और पुरातत्व विभाग को खबर दे दी अगले ही दिन अशोक कुमार ने अपने बेटों रवी और विजय की मदद से खेत में रखी मूर्तियों के उपर छाया के लिए तिरपाल लगा दिया फिर क्या था आस्था के नाम पर गाओं के लोगों ने मूर्तियों पर जम कर चड़ावा चड़ाना शुरू कर दिया ये सब देखकर पुलिस भी हैरत में थी लेकिन मामला आस्था का था तो कुछ भी कहने से हिचक रही थी तब ही मामले में बड़ा ट्विस्ट आया पुलिस ने ततकाल सक्रिता दिखाई और फोर्स के साथ मौके पर पहुँच कर पिता और पुत्रों को गिरफतार कर लिया इस दुरान शुर्द हालूं को सही मामला समझाने के लिए पुलिस को काफी मश्रक्कत करनी पड़ी पुलिस अधिकारियों ने बताया कि अशोक कुमार उसके वेटे रवी गौतम विजे गौतम को शांती भंक की धारा में चालान करके गिरफतार किया गया है ओनलाइन मूर्तियों को खरीदने के बाद ये शडेंतर पिता और दो पुत्रों की और से रचा गया था ये मामला असीवन थानाचेत्र के महमूदबुर गाओं का है महमूदबुर गाओं के निवसी अशोक तो लड़के पिछले दो दिनों से गाओं के लोगों को ये पहला फुस्तला रहते कि उनकी खेत में कोई सपना आया है जिसके माधियम से उन्होंने खेत में खुदाई की और खुदाई में मुर्तिया निकली हुई है और वहां पर एपनी मंदिर स्थाबित करना चाह रहे थे तो प्रतब इस पहली बार को सुझाया गया बात में जब इस मेंटर के जांच की गई तो पाया गया कि ये मुर्तिया उन्होंने इस दनाजान से बगाई हुई थी इसके प्रमाण भी मिले और डॉंक लोगों को सही बात बताई गई और यह जो लोग लोगों को बहला कुस्त ला रहे थे प्रगला रहे थे और भी आप शेकरवाणी की जाए तो अन्बिटी ओंलाइन की रिपोर्ट